चलिए फ्रेंड, आज पढ़ते हैं नाइट्रोजन से नाइट्रिक एसिड आप कैसे प्राप्त करोगे। तो नाइट्रिक एसिड प्राप्त करने के लिए हमारे पास है नाइट्रोजन। आइए शुरू करते हैं ये रिएक्शंस। देखिए नाइट्रोजन N2O और ऑक्सीजन O2 को लीजिए और 3500 डिग्री सी टेम्परेचर पर नाइट्रिक ऑक्साइड NO प्राप्त हो जाएगी और नाइट्रिक ऑक्साइड की reaction फिर ऑक्सीजन O2 से कराइए, जिससे हमें नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NO2 प्राप्त हो जाएगी। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की रिएक्शंस हमें करानी है वाटर से, मतलब जल अपघटन कराना है, हाइड्रोलाइसिस कराना है, जिससे हमें नाइट्रिक एसिड HNO3 और नाइट्रस एसिड HNO2 प्राप्त हो जाएगी। नाइट्रस एसिड जो होता है वो अस्थायी होता है, अनस्टेबल कंपाउंड होता है। डिकम्पोज होने के बाद वो nitric acid HNO3 plus nitric oxide NO और वाटर के मॉलिक्यूल हमें देता है। आइए फ्रेंड, इस reaction को जल्दी से समझ लेते हैं, ये रिएक्शंस क्या है। सबसे पहले तो आप याद रखिए कि हमें नाइट्रोजन से नाइट्रिक एसिड प्राप्त करनी थी, जो हमने इन स्टेप के द्वारा प्राप्त करी। ये नाइट्रिक एसिड के ये नाइट्रिक एसिड बनाने की बनाने का इंडस्ट्रियल मेथड है, जिसको हम Birkeland and Eyde process, Birkeland और आइट की विधि या अर्क मेथड, अर्क की विधि, अर्क मेथड या अर्क विधि के नाम से जानते हैं, जो कि नाइट्रिक अम्ल का इंडस्ट्रियल मेथड है नाइट्रिक एसिड प्राप्त करने का। अब ये reaction जो होती हैं इस प्रोसेस में कहाँ कहाँ होती हैं सुन लीजिए। देखिए पहला स्टेप में जिसमें हमने नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को लेकर नाइट्रिक ऑक्साइड बनाई थी, ये प्रोसेस होती है एक विद्युत भट्टी में, जिसको हम कहते हैं अर्क फर्नेस में होती है, और जहां का टेम्परेचर 3500 डिग्री होता है। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन से नाइट्रिक ऑक्साइड बन जाती है। उसके बाद जो दूसरा स्टेप होता है, ये वाला स्टेप है, ये स्टेप होता है ऑक्सीडाइजिंग टावर, ऑक्सीकारक स्तंभ में, जहां पर नाइट्रिक ऑक्साइड और ऑक्सीजन आपस में कॉम्बिनेशन करके, संयोग करके नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बना देते हैं। तीसरा स्टेप जो होता है वो होता है एब्सॉर्प्शन टावर, अवशोषण स्तंभ में, जहां पर ऊपर से जल की वर्षा होती है और नीचे और नीचे से नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को प्रवाहित किया जाता है। तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड वाटर से रिएक्ट करके नाइट्रिक एसिड और नाइट नाइट्रिक एसिड और नाइट्रस एसिड हमें प्राप्त करती है, और नाइट्रस जो होता है वो अस्थायी होता है, अनस्टेबल होता है और डीकंपोज होकर हमको नाइट्रिक एसिड और नाइट नाइट्रिक एसिड और नाइट्रिक ऑक्साइड और जल के अणु को दे देता है। तो I hope friend ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में।